श्ष्ष्, बैट जा बैट मैं लेडीज लोगों की बहुत इश्जट करता हूं और इसलिए अभी तक को हा रहा हूं मतलब समझ रही हो ना 20 मिनट और, फिर तुम यहां से जा सकती हो जहनुमे अं, टाइम अप यहां 24 आवर्स इंवर्टर बैक अप है शौर्ट सर्कृट का चांस ही नहीं है पावर जाने का मतलब है वह आ चुका है उसे धून जाओ चलो जूनों से धूनों से गार से नहीं है, प्तलों से थीजग यूनों से भाप हावर कुच का तंक अचिता है वह वह आप.. यह पाँ है यह बाद ऑाँ है कर तो, कर को. कर वे दो. झाल झाल! हो! अँचचचो! वरिवाल धर गब ध से हुगंझ थाक सि only इंक नमडरे रूल प्रे करेंजी हुए हुए labor? झाल Bishop इंक रवे र मंदक बाल एकाए प्राइग जो एकी तरा औरा एकाएगी ते जित पिसमाइब। रहाएी रहाएी competing threemय झाट हो एच हो जर घंनante चल्एो ए जर हो फाटा Main कि कौर्छक च्योग मत लो ए लिए सब के भाध्य विधाता भगवान या पिर इंसान के अपने कर्म उसका नसीद तेह करते हैं यहां हर कदम पर एक नई चुनौती है जब हालात हाथ से फिसलने लगे इंसान चमतकार की उम्मीद करने लगता है पिछले बीस दिनों में मेरी लाइफ पूरी तरह बदल गई ऐसा क्या हुआ वो सिर्फ मैं चाहता हूँ जाना चाहते हैं तो मेरे साथ बीस दिन पीछे जाना होगा शांती जी कहिए भावी कल रात बबलू की बड़े पाटी के बाद आदित्य और अरजुन देर तक वहीं रुके थे क्या तब से मेरे भाई की रोलेक्स घड़ी गायब है जरा उन दोनों से पुछो कि घड़ी उनके पास तो नहीं है एक सेकंड अर्जुन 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 आदित्या क्या हूँ आमा बबलू के घर से कोई घड़ी लाए हो बहला मैं के लाएंगा मा अर्जुन क्यों मा आरे हो मा अब चोरी भी करने लगे हो तो यह घड़ी यहां कैसे आई मुझे तो बंदा भी नहीं मा आज खाना नहीं दूगी तुम्हें मा अल करा इसे करतांग करेडमा आरे हुआ प्ला अरे प्ला हुआ हुआं करांगा हुआ हुआ वा प्ला हुआ यह साजजुन ... झाल झाल अब ही तो बस बीस दिन पीछे गए हैं मानो मेरी जिन्दगी उसी दिन से शुरू हुई थी क्या हुआ लगता है आज अर्जिन फिर तेरे सपने में आया होगा ना लो मैं नाश्ता बनाती हूँ मैंने अभी जो देखा वो मेरे जीवन का एक काला पन्ना है अतीत मरते दम तक हमारा पीछा नहीं छोड़ता अर्जुने की मोशन है मेरी वज़े से घर छोड़ के भागा उसे गए 15 साल हो गए पर सपने में रोज मेरी चान लेता है मेरी माने मेरे पैरों में शर्तों की बेडियां डाल दिये शर्त यह है कि दिन भर कहीं भी रहूं शाम 6 बजे घर आकर उनके साथ वक्त प्रतान है मेरी लाइफ बे रंग, बे स्वाद और बे मतलब हो गई है बचपन में मेरे कई सपने थे लेकिन पापा की एक ही ख्वाहिश थी जिसके आगे मेरे सारे सपने बिखर गए तुम्हारा ज्वाइनिंग लेटर पेट्रोलिंग कॉंस्टेबल तेरे पापा का सपना था कल से ही ड्यूटी ज्वाइन करनी है थैंक्यू मामा हुँँ रे शांती खुश तो हो ना हाँ भाईया अधित्य तुने अपने पापा की इच्छा पूरी की अब अपने मां का भी ख्याल रखना बहुत दुख सहा इसने तेरे लिए आफकोस रखूंगा काम का पहला दिन नाइट शिफ्ट से शुरू हुआ जहां मेरी मुलाकात तीन नए लोगों से हुई अधित्य अंतावडे ओन ड्यूटी ओवर क्या तंटा होगे दोनिया के सारे मरद लोग अपनी ब्यूटी की ड्यूटी बजा रहे हैं वो चैन से रोमैंस कर पाए इसलिए हम लोग उल्लू की तरह जागे हैं जेस किसी ने भी नाइट शिप्ट का आविश्कर किया होगा उसकी अपनी बीवी से बनती नहीं होगी अपने काम को सिर्फ सुरक्षा देना मत समझो तुम्हें अपनी इस वर्दी पर गर्व होना चाहिए कसूर तेरा नहीं है तेरे रगो में पुलिस दोड़ीती है न हलो कॉन सा एरिया काजू पड़ा तीन नई भूलाए है आप आ रहो क्या उन्हें वहीं पर रोकना है सब्सक्राइब कर देना अगर कोई लफड़ा शाफड़ा होता है ना तो सीधे मेरे कोई कॉल कर देना ओके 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 बाई इडियत माईलेज क्वाटर से भी क्रम हो गया हलो ब्रादर मुझसे कहा रहा है तुमसे इदर दारू की दुकान किदर क्यों पूछ रहा है तंकी खाली है लगता है ज्यादा ही चड़ी हुई है अलो भाई टंकी खाली है तो पेट्रोल पॉन जाना चाहिए वाइन शॉप पर नहीं पेट्रोल गास लेट नहीं चाहिए मेरी यह राम प्यारी और मैं 90 ml के बाद ही स्टार्ट होते हैं मैं और मेरी यह बाइक दोनों मैंन्फेक्श्रिंग काजन्स हैं अगर मैंने फूल प अगर मैंने फिल्में सच नहीं होती है तेरे को देखके समझ आगया वहाँ दबंग और सिंगम पर असल में वाच्मैन ही है तो वाच्मैन जिविकर अशा साम्पल मिलना था तोन यही खड़े रह जाओ यहार ठीके वळा देश बेचके निकल जाएगा पता मुझे डवल रेट पर खरिदना पड़ा थी पी अपी अरे यह तो स्टार्ट होगे तेंशन मतलो एक बार इसे चड़ गई ना तो हंडेड किलोमेट्स के पाद ही रुके गिए गजब की के पैसिटी है इसकी नई कारे वाटर से चलने वाली है लेकिन ये तो क्वाटर से ही चलती है मेरी वज़े से ही तुम लोगों को टाइम पर पगार मिलती है तारों के टैक्सी घर तरता है तुमारा ओके एक अधा में पीलू तू क्वाटर पीले क्वाटर से क्वाटर से जोग बाई जी बहुत भुख लगी है भाई जी इतने से क्या वगा भाई जी मेरे घर में 5 लोग है अरे इतने ही पैसे है मेरे पास नहीं है तो कोई बहुतनी जुगार तो कर सकती होना कैसे वर्दी कब काम आए जी तोड़ी अब करो काम करती मैं कुछ, कुछ सोचता हूँ आजा बच्छ अरे यह तो लटी है विकार मैंसरो का यह पक्का रंबाय अमीनका की कोई कजन रही होगी क्या क्या आनत है लौनत है मुझ पर इससे रिश्वत लूँगा मैं हेलो, लिफ्ट चाहिए क्या तो स्कूटर क्यों रोका, वसूली चालू है क्या इसलिए डिट्री करते हो क्या, ताकि एक्स्ट्रा इंकम हो जाए अगल नहीं है, पागल हो क्या तुम्हारी बॉडी लैंग्विज देखते ही समझ गए थी कि तुम लुटे रहे हो आट्टिंग की दुखार ए, कहां जा रही हो पेपर्स देखाओ क्यूंसे का है, स्कूटर से जहर फैला रही हो तुम जैसे लोगों की बच्चे से ग्लोबल वामिंग बढ़ रही है चलो, फाइन निकालो तुम्हें फाइन क्यों दूँँ मैं, तुम ट्राफिक खवलदार हो क्या तुम्हारी वर्दी से दर कर तुम्हें फाइन दे देंगी, ऐसी रएसी लड़की नहीं हूँ मैं, रूस जानती हूँ सारे उसकी हेल्प करने के लिए तुम्हारी गाड़ी रोकी, पर बैड लख गलती से तुम्हारी टपक पड़ी, यहीं बात है, बच्चा कहा है, वहाँ बैठा न, मुझे फंसा के खुद फूर हो गया, अभी तो यहीं था, तुम्हारी बाते सुनकर डर गया होगा, सच में उसी का आइडिया था यह, सच में पुलीस वाले हो, आडी कार्ट दिखाओ, आइडी कार्ट, आइडी कार्ट मिला नहीं है, मैंने आज ही जॉइन किया है, तुम्हारे चेहरे पर ही लिखा है, पुलीस की बदी में लुटे रहे हैं, किसे फोन कर रही हो, कोई दोस्त है क्या, हाँ पुलीस कमिशनर है, पुलीस कमिशनर, उन्हें क्यों फोन कर रही हो, मतलग तुम पुलीस वाले नहीं हूँ, अरे हाँ यार मैं पुलीस वाला ही हूँ, तुम्हारे टेंशन में भूल गया, ओहो, ऐसी बात है, बात कर लो, जिन्दग ये भर नहीं भूलेगे, कहां भस गय उपर वाले दोबारा मत मिलवाना उससे, वो डॉक के पास वाली जमीन मुझे चाहिए, मुझे किड्नैप किया ये बात अगर भाई को पता चल गई न, मैं या लेक्चर सुनने के लिए नहीं आया, वो जमीन मुझे चाहिए, हम लोग बच्पन में ऐसे गंस के साथ खेलते ये आखरी फैसला है तेरा, मार दोगे न तो भी यही कहूंगा, उसी जगे पर इसकी बाडी को दफना देना, बात अगर भेजे में आसानी से न गुसे, तो फिर इस कन की बुलिट को सादो, बेवकूफ था, मरना तय था उसका, उस जगे पर दो समादी बनेगी, एक इसके भाई की भी, अरे हाँ, बता देना, आज के बाड़ वो साइट मेरी वही है। देखता नहीं भाई अंदर सो रहा है, उसके डिस्टर्ब होने से, मैं डिस्टर्ब हो जाता हूँ, उसका असर मुझ पर क्या पड़ता है, दिखाई दिया, साइनेंस, एक डाउट है, अगर एक इंसान से इतना प्यार है, तो फिर दूसरे पानी कम चाहे क्यों लगते सर, यह रहा है आपके 50 लाक रुप है, गोल्ड डिलेवर होते ही इतला कर देंगा, चलता हूं साब, ठीक है दिखो, पैसो का टेंशन मत लेना, तुम तयार है ना, रात को मैं आ जाओंगा कर दो गज़ा टूसित टो ज़बर सोट आथा किया धाधा अभी तो सिर्फ तीन ही बजए फोई आहां ऊई जब जागों तब सभी रहे वैसे जब बहुत समझधार लगते हो तुम imitate यहाग सारे पूर्खे जीनियस आकलमंदी तो विरासत में मिली है क्या खाक fusion दो एक नंबर के कामचोर हो तुम अरे क्या हुआ दादा पांच मिनिट में लोटने वाले थे ना पता है मैंने कितना वेट किया पांच गंटों से ड्यूटी कर रहा हूं तीन पेंटिंग की सुरक्षा बहुत भारी ड्यूटी थी दादा इसी लिए लेट हो गया कल रात को तीन जीव अनुभव मिले दो को तो भुला दिया पर एक को नहीं भूल पा रहा है इधर भी पूरे तीन अनुभव मिले हमारे जीवन में सुख दुख और भै ये तीनो अनुभवी तो है बात तो सहीए दादा तुमको ना पुलिस की जगा फिलोसोपर होना लिया ने एक चोर ने मेरा पर्चुरा लिया तो गुस्से से उसके पीछे भागा और उसको उपर से लपक लिया धोनों में गुथम गुत्ती हुई कभी हो उपर कभी मैं उपर यकीन करो रात भर कुछती लड़ता रहा उससे और सुभा पता चला कि वो कोई चोर नहीं बल अले उतारू वाव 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 मौसम की सब से गाना आज रपट जाए तो हमें ना उठायो अरे मैं आउत हो गया हूंगे इस कारने ज्यादा पी लिया डांसिंग का सम्पिंग इस फिशी कोई तो है इसमें डांस कर रहा है अब हलो अब हलो अजनागिन डांस करके दराती ह में अब देख्थां तुझे सान्थ आफए अब देखतां तुझे आलो अलो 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 आज और्वाजा गोलो हरा अरे पात कर्नी है कुझे मुझे अंडर राम चारिश्प्रा दू श्रीक्शन थां जीए हो थे वावक्ट अले अंगर स्वोड़ एंगाई करो सुड़ा एए हम लोग पुलीस वाले हैं और पुलीस वाले सिर्फ थर्ड डिग्री मसाज देते हैं यह दादा दोस्ते क्या है यह यह कल रात का पहला अनुभाव है बेवडों का ब्रैंड अमेसेटर दिखता ही है तुम भी सीग्रेट ठरकियों के ब्रैंड अमेसेटर लग रहे हो एक ज्माइब तो यह जिए आन्देज लगाया है इत्ना श्यादा नजरते हैं नैंटेमल लगा तो एक्स्रे मशीन हो जाती है वागेन एक्सो असी में सीटी स्कन बन जाता होगा यह करेक्ट है मैं कांता स्विंदte थावड़ी ओ है इंग प्स्ता स्विंदेफरा के वालें प करें मेरे को खोले देखा बाद दर्वास लोग हो गया है वो खोलने कोशिश करो प्रवाइब के तुम च्छा घर चुर तुम यहां बैकर कुछ नहीं बसा इसी पांच रुपए का सिक्का गिर गया ना तो उसी को ढूंड रहे हैं यह दादा कोई लेडी से यह अरे सेंड़ीच पर लगा के खाना है क्या पैंट के साथ इस जब भी उतर गई है निकल लोग तेरे लग रहे थे और आज यहां इस रूप पे देख रहे हुं कहीं तो यह मेरी रात का दूसरा अनुभाव है अब बड़े हसींद्राथ थी कल एई क्या बोला तुम इसमें मत पड़ो वो लो कौन थे क्यों जाना है तुम्हें वह भी समझ गए कि मैं पुलीस वाला हूं बस तुम्हें मेरे पुलीस होने पर यकिन नहीं है सही कहते है ताइम खर है तुम्हें नाम बताओ है हाई है देखा न इसे कहते हैं टाइमिंग तुम्हारा नाम क्या है अर्पिता सर देखो जमाना खराब है इतनी रात को बाहर नहीं निकलते सेहत के लिए अच्छा नहीं है इसे भी समझा दो हलो हां से कुछ हुए गाना तो उसी की बैंक बजा मैडम आपकी बस शकल देखके मेरा टाइम खराब हो गया है निकलो हट बला है कि आफट की पूडिया है सरे आम डांट के चली गई सार लेशा उतर गया पववा लगाना पड़ेगा शेह पहली नजर में पसंद आ गए जब से उसे देखा है मेरे दिल की धरकन हर पल बढ़ अश्च में हां यह इंसाइड तो धर्द आउपसाइड गटक लिए गटक लिए प्रेंड यह सिर्फ एजम भूती लेना अब करने आ है तो झाल झाल यह पेन किसका है? मेरे पास कैसे आया? यह दादा, यहाँ पर एक स्रेट के घर पर बड़ी चोरी हो गई है. चलो, चोरी हो गई है? हाँ. कितने पैसे गई? पचास लाग कैश सार. एक गोल्ड के डील में एडवांस मिला था. किसी की उपर शक है आपको? नहीं सार. ठीक है, मैं कारवाई करूँगा. आप निश्चिंत रही है. ओके सार. अर्शद, पिछले साल इसी तरह औरंगाबाद में एक चोरी होई थी. उसकी इंफोर्मेशन निकालोगा. ओके सार. सार. क्या हुआ? पैट्रोलिंग डूटी पर तुम ही लोग था है? आँ, सार. अकल नहीं है क्या? यहां पहले से फाइल का धेर लगा हुआ है. अब एक और नया केस? सर, वो मजबूरी में पीना पड़ा था, सर. रात में टेफिन खाते समय पानी खतम हो गया था, तो हमने किसी दोस से पानी मंगवाया. सुबह जब हैंग वर उत्रा तब पता लगा कि वाटर में कौटर मिक्स था. इतनी बचकानी कहानिया बच्चों वाली मैगजिन में भी आजकल पढ़ने को नहीं मिलती. लापरवाही की भी हद होती है, दुबारा ऐसे गलते नहीं होनी चाहिए, चलो जाओ. मेरी दादी हमेशा केथी थी, लड़की ना बोले तो हा मत समझो, उधर के पैसे जुए में मत उड़ाओ, कोई फ्री की दारू पिलाए तो हाथ मत लगाओ. आज तुम्हारी बात समझ में आ गई है, जी. दादी ने ब्यूटी करने के बारे में नहीं बताया था क्या? स्व चाह, ड्यूटी के पहले दिन सब कर बढ़ हो गए. हर बार कभी चोर कभी जूता साबिक किया है मुझे, तेरे साथ अब नहीं रह सकता मैं, चला जाओंगा यहां से, जा रहा हूं मैं. मुना, सालू के संघर्ष के बाद, गांधी जीनी, देश को आजादी दिलाई और राष्टपिता कहला है, और एक दिन उन्हें मार कर, नाथुराम गोड से दो मिनट में मशूर हो गया, अब अच्छा ये बुरा, ये सिर्फ दो ही शब्द हैं और कुछ नहीं. पुरंजीत शोहर में नहीं है, ये बात है, ये बखत हमरे लिए इससे अच्छा खबर नहीं हो सकता. हाँ भाई, वो अपने भाई को दो दिन के लिया केला छोड़के शेहर के बार जा रहा है. हमरे भाई को मार के जो दर्द उसने हम को दिया है, वही दर्द उसे सूथ समित लोटाऊंगा. किसी को ढूंड, कोई ऐसा जो उसको तलपा तलपा के मारे. सिर्फ स्टाइल ही मारता ही है, या आदमी को भी मारता है. जितना स्टाइलिश मेरा ये लुक है ना, मर्डर भी उतना ही स्टाइलिश करूंगा. कौन, कब, कहां? टागेट का नाम. मैं काम होते ही फोन करूंगा आपको. सर, रिपोर्टिंग तु जोनल ओफिस. एस फ़र ओडर्स, हम लोग रंजीत के घर पे नाइट पेट्रोलिंग कर रहे हैं, सर. मुझसे ज्यादा नाइट ड्यूटी तो तुम कर दिया. जब भी मिलती हो, अपने फॉलोवर्स के साथ ही मिलती है. अकिर क्या सीने तुम्हारा, इतनी सारी भीड, एक, दो, तीन, चार, वावा, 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 चरीफ धर के लगके हैं. स्थोरी को हमारे हावाले करो, इसके सामने तू अपनी हीरो गिरी मत दिखा, समझा ना? चल इदर भैज. यह तो मुझसे पहले से इंप्रेस्ट यह सिर्फ एक छोटा सा ट्रेलर अब यह ही रोको पूरी फिल्म दिखा था अगर कोई आपकी मदद करें तो थैंक्स कहते हैं इस है के लिए सुरी नहीं कहा मैंने तुमसे समझने में गलती की इसलिए कहा देखो किसी को भी बिना समझे बिना जाने लाइफ में जज्ज नहीं करना चाहिए सौरी कहा ना ठीक है घर जाओ क्या हो अभी भी डाउट है ओ मैं सच मुझे असली पुलीस हूँ यह रहा मेरा आईडी कार्ट ना डाउट है लड़की उपर अकेले दसक दूल चड़ा सकती हूँ अगर डायलोग मारना ही था तो उन गुंडों के सामने मार देती चले तुम रोज इस रास्ते से आती हूँ टाइम खराब हो या मवाली पीछे पड़े हो तब ही आती हूँ बस जब देखो तुम मुझे पीटी उशा की तरह भागती नजर आती हूँ इन गुंडों का चक्कर क्या है हम सबकी लाइफ पी तो एक रेस की तरह ही है न अच्छा करने जाओ तो बुरे लोग नाराज हो जाते हैं बच्पन से ही मैं बहुत रिस्पांसिबल रही हूँ किसी को मुश्किल में देखती हूँ तो उसके लिए निकल पड़ती हूँ जब भी किसी की मदद करने जाती हूँ तो गुन्डे पीछे पढ़ जाते हैं और में प्रॉब्ल पापा लाइफ बड़ी मुश्किल से एक मौका देती है हमारे दिल की कभी नहीं सुनती है उसे जो करवाना होता है उसी रास्ते पर धकेलती है पर उसकी एक वजह होती है अपने पापा का सपना पूरा करने के लिए मैंने पुलीस पोर्स जॉइन कर ली यही किसमत है इंट्रेस्टिंग वैसे तुम इतने भी बुरे नहीं हों सिर्फ मैं नहीं दुनिया में कई अच्छे मर्द हैं पर लड़कियों को यह बात समझने में थोड़ा टाइम लगता है मेरे पास टाइम तो बहुत है पर अच्छे लड़के दिखने भी तो चाहिए ना हाई है अनसिका गुट बॉइ हूं आईडी कार्ट पर लिखा हुआ है ओके बीबी जल्दी से आजाओ बाए ए गंगा जी बाया मेरी गल्फेंड आ रही है सबको बोल दे कि गेस्ट्रूम में चले जाए बाई को अगर पता चला कि हम वहां है तो वहां के कबर खोद देंग इन देनों को सेक्योर्टी के लिए छोड़ दे बस चल निकल ओके भाई यह चलो रहे अरे अंकल आप है जहान ही निकल गई थी क्या बात है अंकल यह रंजीत का एरिया है यहां ड्यूटी लगती है तो मेरा बीपी बढ़ जाता है इश्वर से पूछताओं के पुलिस में नौकरी क्यों लगवाए मेरी डरने वाली कौन सी बात है मुझे इंसान उसे तो कभी डर नहीं लगा है लेकिन यह इंसान नहीं राक्षस है पता है तीन महीने पहले मेरी आखों के सामने मेरा साथी श्री निवास कार चेक करने के ल अजो था फेज़ इंसान तो करे तार्रफ से लp झवाएम श्री लातने डरी से घ Lets झाल झाल काम पूरा होगे मुन्ना को मार दिया है सीधे उसके दिल पे इच्छुरी चलाई है बैलेंस अमाउन भेज देना कोई सेबुत यहां पर नहीं छोड़ा है मैंने आप लियर रहिएगा अधिति सर अधिति सर अधिति सर क्या हुआ किसी ने मुन्ना को मार दिया मार दिया सुनो तुम सिधे पुली सेशन चले जा उनसे कहुँ जल्दी यहां पहुँच़ें यहां पर पहले कोन आया था अपने आफिसर सर अधिसरो इसकीरिफ्ट को किसी ने आफिसर ओक ड्ट सक्ष्राइब डॉग स्क्राइड से भी कोई फायदा नहीं हुआ है सर ना कोई फिंगरप्रेंट्स और ना ही कोई क्लू मिला है सर किन कॉंस्टेबल्स को ड्यूटी दी यहां की जॉइनिंग वाले दीन पे ही चोरी सेकंड डे पे मर्डर ये एरिया भगवान के भरो से चल रहा है क्या जिन्दा था तब भी मुन्ना का प्रॉब्लम था उसके मरने के बाद भी प्रॉब्लम है आखिर कर क्या रहे हो तुम लोग मैं जरूर कुछ करता लेकिन मिला ट्रांसफर ओडर आ गया है सर ये केस नए SI को हेंड ओवर कर देना अल्रेड़े उसे डिटेल्स दे दी है वो संभाल लेगा मैं याद तो हूँ न अरे तुम भी कोई भूलने वाली चीज हो पुलीस स्टीशन में फोन करके तुम्हारा नंबर लिया एक चुटा सा काम है बाहर चलना है बाहर चलना है ठाने से बाहर नहीं आ सकता है यहां पहले से बहुत प्रॉब्लम्स है हाँ छोटी सी तो लाइफ है इसी में उल्चे रहेंगे तो जीएंगे कब अपनी हर टेंशन को बाई बाई कह दो फुलीस की नौकरी में चोरी जकैती मर्डर सब कॉमन है पर इतनी खुबसरत लड़की डेट पर बुलाए यह कॉमन नहीं है मुश्किल है माडम मतलब मजबूरी को समझी है नहीं समझना है मुझे बाई अरे अधित्य हां मामा माने पैसे मंगमाए घर जाके दे दो ठीक है मामा मामा हां मेरा बैग नहीं मिल रहा है मैं देख लूगा बेटा अभी तुम जाओ ठीक है ओके मामा बाई हलो सर कब मिसर विहान वर्मा प्लीज बेटा थैंक यू सर तो ऑफिसर जैसे बताया था तुम्हें दो इंपोर्टन केस सॉल्व करने है और यह रही उनके डिटेल्स काफी चलेंजिंग केस है मजा आएगा मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा अल दे बेस्ट तो यू थैंक यू सर सर आती ही आपको दो बड़े केस दे दिये हैं एक रॉबरी एक मर्डर रॉबरी का तो पता है पर मर्डर मुन्ना इसका ख्याल रखने के लिए कहा था तुझे जो मेरा सब कुछ था उसे मरने के लिए छाड़ दिया कोमा के मरीज को जगाने का क्या चार्ज लिए देया हूँ मैं दो की ही पूजा करता हूँ पहला जिंदगी पचाने वाले डॉक्टर की और दूसरा जिंदगी लेने वाले गन की तुम्हें क्या चाहिए खुदी डिसाइड कर रहा हूँ जिंदगी पैसो से बढ़कर है सर अपने करियर का सारा तजुर्बा इस पे लगा दूँगा उस पांडे ने आदमी भेजा था अब वो दोनों अंडर ग्राउंड है पांडे गलती कर दी वो आज तक जिंदग कैसे है मेरे भाई को जुदा कर दिया कहां है वा कहां है वो तो पकड़ला जाना मुझसे कोई नहीं बच पाया शिवा जी सार सामने एक बड़े साइज का मिरर और वाइड बोर्ड लगाना ओके सर नमबर एक राबरी सोरी के लेला बैगेट 15 लाख होते सेट को पैसे मेले उसी दिन चोरी हो गई इसका मतलब सवदा होने वाला था उन्हें पता था और उस दिन सेट को जरूर फॉलो किया गया होगा दो संभावन आये चोर सेट को जानता था या उसके घर के पास रहता था पहले पेमेंट होने तक वेट किया फिर प्लैन बनाया फिर एक आदमी या फिर दो लोगों को या फिर तीन लोगों को शामिल किया सेट के घर में जाने के लिए एक ही इंटरंस है लेकिन उस सड़क पर सीसी कैमरा नहीं और कॉलनी के इंटरंस पे दो कैमरे हैं चोरी रात को एक से चार के बीच हुई है इसलिए उस पूरी रात के रेकॉर्डेट सीसी टीवी फूटेज हमें चाहिए जो भी शक करने लायक लोग दिखे उन्हें मार्क कर दिया आज से कुछ दिन पहले रंजीत ने पांडे के भाई को मारा रहा उसी का बदला लेने पांडे ने उसके भाई को मारना चाहा जेवड़ी इन्फरमिशन आपले हाता ताली है पांडे ने एक कॉंट्रेक्ट कीलर को बुलवाया जब रंजीत बाहर था तभी मुन्ना को मारा आज रंजीत पागलो की तरह पांडे को ढूंड रहा है पांडे अगर हमारे हाथ लग जाए तो उसी पर केस बना देंगी अगर रंजीत की हाथ लग गया केस और इंसन दोनों खतम सर अगर मुल्डर कॉंट्रेक्ट कीलर ने किया है तो पांडे को हम क्यों पकड़े सर चांगला प्रशने शिवाजी सर पे पत्थर लग जाए तुम पत्थर को डाटोगे या फेकने वालो को मारोगे पत्थर फेकने वालो को मारोगा चांड इस केस में वो किलर एक पत्थर है और उसे फेकने वाला पांडे है उस सेट के कॉलोनी में जाओ और फूटेज ले आओ मीरर में देखने से गुस्स आ जाता है और फिर ये भेजा फीड से क्रियेटिवली काम का में लगता है सब क्या अपने अपने राज होते है तुझा या डोजकियाद हाथ प्रश्ण होता न पकड लूँगा बच्चे अब तुझाएगा कहाँ एक चोरी एक मुर्डर और ड्यूटी पर मैं था अब ये मेरी जिम्मेदारी है बस एक छोटा सा क्लू चाहिए कौन था वो कैसे क्या उसर है एक बाई की आवाज सुनी थी शायद उसे क्यों गे क्या वो अकेला था या दो लोग था कैसे हो आई ये सब बस एक क्लू चाहिए छोटा सा क्लू यही है उसका घर घर के अंदर चलें की बाहर बुला कर उसे ठोक दें यही है यही है यही है यही तोर फोड के से हो यही है मेरी डाहिरी कहा चली गए माँ कोई मेरे कमरे में आया था क्या या तो तुम जाते हूँ या तुम्हें और कौन जाएगा क्यों पूछ रहे हूँ? कुछ हुआ है क्या? नहीं कुछ नहीं माँ यहीं तो रखी थी मैंने डाहिरी कौन ले जाएगा? यह क्या है? लिफाफे पर मेरा नाम है मेरा पता है तो पिजिवा जाएगा जाएगा नाम है तो यह जाएगागा जाएगागा? कुछ जरूरी काम आ गया था आज यहां कैसे तुमसे मिलने आ गया मुझसे मिलने किस लिए उस दिन तुमने कहा था ना बाहर चलेंगे आज चले ओ अब याद आया ओफिस के सारे काम टेंशन्स प्रॉब्लम्स केसिस उन सब क्या होगा मेरी बाते मुझे सुना रही है अचली लाइफ में हर चीज करने का टाइम होता है आज एंजॉय करने का टाइम है किसी फिलोसोफर ने ऐसा कहा है हाँ बिल्कुल आदित्य ना अगर तुम किसी भी लड़के किसा पुलीस की नौखरी का मतलब भी टेंशन है रिलाक्स रहूँ यह सब चलता रहेगा खूल डाउन और अपनी सारी टेंशन को भीजो पेंशन लेने इलाज मिल गया है किसका इलाज अरे दिमाग को टेंशन फ्री करने का इलाज मिल गया है क्या करोगे करना तो तुम्हें पड़ेगा मुझे करना पड़ेगा और क्या चुम्मा यू में किस हाँ वही किस मैंने डिस्कवरी चैनल में देखा था किसिंग के बहुत फाइद और उसके बाद हमारा माइंड एकदम फ्रेश हो जाता है मतलब जीरो प्रेशर जीरो पेंशन डिस्कवरी पर देखा आचली एक बुक में भी पड़ा था सच में तो तुमने जिस बुक में पड़ा था ना उसी से किस ले लो कोई चुम्मा वो मनी मिलेगा ना किस मिलेगा और नहीं मिस मिलेगी पड़ाया किस वाला सर गाड़ी पंक्चर हो गई है स्टेशन में इंफर्म कर दिया है मैकनिक भेज रहे सर क्या खबर है पूरी कोशिश कर रहे हैं सर किसमत न चाहा तो शायद 24 गंटे में उन्हें होश आ जाएगा सर मेरे सब्र का बाद न तूटने पाए डॉक्टर मेरी आवास से तुम्हें मेरे बढ़ते बीपी का अंदाजा हो गया होगा 24 गंटे में अगर होश नहीं आया तो उसके बाद मैं तुम्हें हमेशा की नीद सुला दूगा मुन्ना तेरी नीद खराब करने वाले को मैंने कभी जिन्दा नहीं रहने दिया काश तेरी जेगे मैं मर गया होता तो बहतर होता तुझे मारने वाले को तुम्हें ऐसी मौत दूंगा कि देखने वाले की रूह कौपेगी महाकाल बनके मैं उसे जिन्दा निकल जाऊंगा तीन सस्पेक्स आइडेटिफाई किये सर इसी फुटेज में देखिए सर सेट के कॉलिनी से इंटरंस है रात को बारा बज़े बाइक से आया फिर वही आत्मी रात को डेड़ बज़े फिर आता है और लोट्यस हमें एक बैग के साथ भागते हों निकल गया ए थाम आगे बताओ सर उसके जाने के बाद रात को दो बज़े दो अनजान लोग वहाँ पे आ गए सर रात के तीन बज़े बाइक को वही पर छोड़के भाग गए सर चोरी के सुझना सेट ने सुबह छे बज़े दी उसी एरिया में दो पेट्रोलिंग गॉंस्रेबल्स वहाँ पे वाकी टॉक सर भी हो जाए इस देश को फर्क नहीं पड़ेगा इतना जोश किसलिए भाई मुझे लगा तारीफ करेंगे सर मुझसे इतनी उम्मीद मत करना पहले तारीफ के लायक बनो दो चार क्रिमिनल्स पकड़ के दिखाओ जिसको फ्रीज किया है उसे जूम करो जूम करो जूम करो इंहरा खें़ष से ते टार याला कुटे टीरी भगीत लें कहां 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 । यह geliyor अपने पूली स्टेशन के वांटेज बोस्त पर देखा है एक सब्सक्राइई येस, पॉर्फेक्ट सर, अपने पूली स्टेशन के वॉन्टेट बोर्ड पर एक ब्लू टीशिट वाल आदमी है हाँ है सर, उसके केस के सारे डीटेल्स मुझे मैसेज करें हमारे हीरो का घर हेलो राजु जी, सेट के घर से जो पचास लाग लूटे कहां रखे कौन से पचास लाग और कौन हो तुम मुझे जानने की ज़रूरत नहीं, सवाल का जवाब देना तेरा काम है, पुलिस का नहीं सर, मैं चूरी क्यूं करूंगा सर, मुझे चूरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है सर अच्छे एक्टर हो तुम रात के एक बज़े के करीब, सेट के कॉलिनी में बैग के साथ ये तुम ही थे न? सर, वो बैग मेरा ही है, वो बैग यहाँ पे रखा हुआ है सर, देखे वो बैग में अपने साथ ले गया था, दरसल उस रात को सर प्रिया, मैं तुम्हारे घर के सामने खड़ा हूँ प्रिया मैंने कहा रहना के पैसों के फिकर मत करना तुम हमारे घरवाले कभी नहीं मानेंगे, तुम जल्दी से बाहर आजाओ ए प्रिया, लहाँ जा रही हो, समाथ में ना करफ़ा के रहोगी तुम अंदर चलो, चलो, प्रिया तू, भाई रूद उस पापा के डर से मैं भाग गया रहा, सर उस चोड़ी से मेरा कोई वास्ता नहीं है, सर तो फिर, वांटेड लिस्ट में तुम्हारा नाम के से आया सर, प्रिया को किटनैप करने कि उसके बाप ने जुटी रिकपोर्ट लिख वाई थी, सर आप चाहे तो चेक कर लीजिए, एक मिनट, सर हाँ, सर, उसने किटनैपिंग की कोशिश की, यही रिकपोर्ट में लिखाय, सर ओके, मिस्टर राजू, जी, सर, हमारी गलती थी, आपको हमने डिस्टरब किया, कोई बात नहीं, सर सौरी तो नहीं कहूंगा, इट्स मैं ड्यूटी, मतलब, चोरी करने वाले, वही दो लोग हैं, कहां मिलेंगे बहुएंगे? हलो, पिछले हकते शहर में एक सेट की घर चोरी हुई, चोरी किसने की मैं जानता हूँ, तुम कौन हूँ, मैं कौन हूँ, वह इंपॉर्टन नहीं, चोरी से चुड़े सारे संबूत है मेरे पास, तो यह मुझे क्यों बता रहा है, पुली स्टेशन में फोन करो, मुझसे आके मिलो, वज़ा पता लग जाएगी, कहां मिलना होगा, साथ बज़े एक कॉल आएगा, उठा लेना, एड्रेस मिलने के बाद, फोन कट हो जाएगा, ओके, हलो, मैं तुम्हारी बताई जगे आ गया हूँ, ठीक है, सीधे चाहते रहा हूँ, कर दो हो अब कर दो, कि ए कौन है तु बैग का चिपाया है यली बोल कौन सा बैग है छोड़ो क्या कर रहा है क्या चाहिए तुम्हें कि ए को बड़ ніजा ट न। कि ए ए हifying घट हुआ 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 अ वो Ha बुर्ब वो एफ पास झास है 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 हालो आधिती ऑफिस याते से मैं बस्टप के पास स्कूटर पंक्चर हो गई यहां अकेली हूं बहुत डर लग रहा है मुझे चल्दी से यहां आ सकते हो क्या कि अभी आता हूं कि अभी आता हूं कि क्या बात है चनाप का चेहरा क्यों उत्र हुआ है शाम को किसी ने कॉल किया था कहा चोरी के बारे में इंफोर्मेशन देगा बाइक रोको अरे साथ लड़की बैठी हुई है रोमांटिक बाते करने के बजाए के इस टेंशन प्रॉब्लम्स यह सारी बाते कर रहे हो सारे गुंडों को पकड़ने का थेका तुमने लिए रखाय क्या कम से कम जब मेरे साथ रहते हो अपने बारे में बातें नहीं कर सकते हो तुम देखो ये रात कितनी सोहानी लग रही है पर मेरा ही बैड लग है कि मेरे बॉइफेंड का मूड आज इतना खराब है अच्छा इंसान होना अच्छी बात है लेकिन कभी-कभी चेंज के लिए थोड़ा नौटी बनने में ही हुश्यारी है समझे है पर मैं बात कहां कर रहा हूं बात करने से नहीं ही रोका गाडी रोकने के लिए जैंदे मेरे कमरे में चले जाओगे आरे मैं तो बूली गई तुम्हारे लिए एक गिफ लाई थी इसमें क्या है पैंए बाइदर वे यह लीज़र पैं है इस पैंसर जो भी लिखते है उसे कि अाल्व से लाइ हुआ एलो प्राइ उन लोगों ने मुझे आमला क्यों किया कौन सी बैक की बात कर रहे थे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कौन हो तूम कि अधित्या दर्वाजा खुलो बिटा अधित्या क्या बात है मां आज बड़ा ही खास देन है इसलिए में मंदिर जा रही हूं खाना बना दिया है जब तेयार हो जाओ खा लेना ठीक है मां क्या बात है आदी कुछ परिशान लग रहे हो कुछ नहीं मां अभी अभी उठाओ ना ठीक है चलती हूं बिटा यह है क्या फ्रॉम एंड टू अधित्या अ हलो कल रात तुम्हें जो बैक दिया था देखो उसमें एक फाइल है उसे ठाने में पहुचा दो किस बैक की बात कर रहे है मामा अरे तुम्हें दरबाजे के पास दिया था ना तुमसे साथ ले गए थे मैंने अपसे बैक कब लिया अरे उस वक्त रात के गेड़ बज रहे थे अपने हाथों से लिया था तुमने मैंने खुद लिया था मामा मैंने कहा न मैंने कोई बैक नहीं लिया चोरी भी तुमने किया है मुडर भी तुमने किया है अलमारी में रखे गाहिन पढ़ दो किया है किसने लिखिया डाई यह है किसने लिखिया डाई यह है यह है ट्राइटिंग तो मेरी है तुमने चोरी किया देतिया हून भी तुमारे आथ होंगा है सुबूत उस बैग में तुग गया काम से किसने लिखाई यह सब किसने लखाई से यह है क्यों हो रहा है यह मामा मेरा बैग कहीं मिल नहीं है कर दो कर दो कर दो कर दो अर्चन अर्चन अलो हांसिका रॉट को तुम्हें किस देने से मना किया तो किस देने के लिए मेरे कमरे में कुसा है कैसे आप नहीं हो अगर पापा ने देख लिया हो तो उपर से हम तोनों के सेल के भी घीचली आरे वो मैंने कोई और था हांसिका जोरी मड़ जोरी मड़ अर पाप झाल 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 पल में बदल सकती है ये जानने के लिए मुझे आधा पल भी नहीं लगा मुझे बरबाद करने के लिए मेरे भाई ने पंधरा सालों तक इस देन का इतजार किया एक चोड़ी एक मर्डर हंसिका को किस किया मामा का बैक चुराया मेरे पूरे कमरे को तहस नहस कर दिया अर्चन अर्चन कहां है तो मा क्या हो अर्चन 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 मुझे पंसा आ रहा है मा पहले चोड़ी किया फिर मल्डर किया और उसके बाद हंसिका के घर में बुश गया मामा का बैक चुराकर उसमें चाकू रख दिया हमारी शकले मिलती है इस बात का फाइदा उठा रहा है वो मेरी जिन्दगी वर्वास कर रहा है क्या पकवास कर रहे हूँ अर्चन कैसे कर सकता है मा अर्चन ने ये सब किया मा पंद्रा साल बात वह वापस है मुझसे बदला लेने के लिए बर्जुन कैसे हा मा साल । अरिशुन मर चपा है हाँ, आरजली सुनिया में नहीं है यह क्या क्या रही है माँ, वो तो बच्वन में घर से भाग या था यह सही है, मैंने आखों के सामने बरा था आज इसकी पुनियती थी है और इसलिए आज में मंदिर गई थी मुझे नहीं पता बता अर्जुन, अर्जुन मार चुका है अगर अर्जुन मर चुका है तो CCTV फुटेश में कौन है हंसिका के घर में कौन घुसा, मामा से भाग किसने लिया मुझे ये गुमनाम खट किसने भेजे अगर अर्जुन ने ये सब नहीं किया तो फिर किसने किया कौन है वो मुझे आज भी याद है मुझे नाराज होकर अर्जुन मेरे सामने कहर छोड़ कर चला किया तो फिर वो मर कैसे सकता है मा आज तक मैं इसी को सच मान कर जीता आया हूँ क्या हुआ था मा मैं जा रहा हूँ हमेशे के लिए फिर नहीं आउँगा आर्जुन आर्जुन रुक्चा बिताओ आर्जुन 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 रुक्चा आर्जुन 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 इसकी मौत बहुत पहले हो चुकी है है कि दॉक्तर डॉक्तर अधित्या मेरा डीटा डिश्या डॉक्तर तुम यहां कैसे शांती क्या हुआ मेरा अधित्या को अचानत से बेहोश होकर गिर गया तुरंत होस्पितल लेकर अगया है क्या होगा इसे कि शांती अर्जुन कैसा है बेटा अर्जुन आखे खोल बेटा क्या हुआ तुझे आखे खोल बेटा मुझसे बाते कर बाते कर मुझसे जिन्ता की कोई बात नहीं शायद कोई सदमा लगा है उसे लगता है इमोशनली और मेंटली भी काफी डिस्टरब है वो जिसकी वज़े से वो बेहोश हो गया बच्चा बहुत ही सेंसिटीव है इसलिए किसी शौक के चलते या फिर वीकनेस से उसका खयाल रखना होगा वरना प्रॉब्लम हो सकती है आप उससे मिल सकती है प्लीज अर्जुन तुम मेरी बज़े से घर चोड़कर मत जाओ वापस आजाओ अर्जुन मैं तुमारे बिना नहीं रह सकता लीज लोटाओ लीज अर्जुन आदितिया आदितिया क्या हुआ था मुझे मा अर्जुन का है मा वो बिल्कुल ठीक है बिटा अर्जुन ने मुझसे बात की बिटा तुमसे नाराज होकर मामा के घर चला गया है जैसे हुस्सा शान्थ होगा वो वापस आजाएगा सच में वो लोटाएगा न मा अगर तुम दुखी रहोगे और रोगे तो वो नहीं आएगा समझके यह नहीं रोगा मा अर्जुन तुमारी वज़े से घर छोड़ कर चला गया ये सोचकर तुम परिशान थे और फिर बेहोश हो गए थे अगर तुमें पता चलता कि वो अब इस दुनिया में नहीं है तो तुम पर क्या गुजरती यहीं सोचकर मैं चुप रही और इतने सालों तक तुम से जूट बोलती रही अरजुन मेरी जिन्दगी में नहीं है तो यह सब किस ने किया अगर वो जिन्दा नहीं है और यह मैंने नहीं किया तो फिर किस ने किया कौन है वो यह सब हो क्या रहा है खातेदारी में कोई कमी तो नहीं रही गई लाइफ में मैंने पहली यह खलती कि तेरे भाई को मारा पर तुझे जिन्दा छोड़ दिया भाई खोकर उसका हर्जाना भरा डर्द दुख क्या होता है नहीं जाता था पर तेरी वज़े से पहली बार दिल दुखा मुझे ये दर्द दे के मजे से यहां पे खूम रहाbalance तू तू जिन्दा रहने के लायँ नहीं है नहीं हम भाई को नहीं मारा क्या कहा? सही कहा हमने मारने का प्लान बनाय था पर उसको किसी ने पहले ही मार दिया था पैसों कि लालच में कॉंट्रेक्ट किलर ने हमसे जूट बोला, कोई हमने बात पर मिश्वास नहीं करता, इसलिए तब से हमें यहां छुप कर बैठे हुए है, तो फेर कौन होगा? बाई, मुझे लगता है, यह मरने के दर से जूट बोल रहा है, नहीं, प्लीज, इन दोनों को कॉमा से निकाल के, तुमने अपनी जिंदगी बच चाली, मेरे मुन्ना को जिसने मारा, उसे पहचान पाओगे? उसे पहचान लूगा, कैसा दिखता है वो? एकदम सिंपल है, एक सेकंड में अपने भाई को भी मार दिया, उम्हीद है कि तुम मेरे सवाल को समझ गये होगे, सवाल था कैसा दिखता है? उसकी गाबलियत नहीं पूछी मैंने, कमीना कहीगा, अभी मुझे तेरी कुछ दिन जरूरत है, वरना जो बुलेट उसके दिल में घुसी, तेरे भेजी में घुसा देता, भाई, हर गली हर महले में ले जाइन है, शेहर चान मारो, मुझे वो चाहिए, पाताल से भी धूड निकालो उसे, बोल, बोल पैसे कहा है, बोल, बता, या खाल उखार दू, कहा है पैसे? चोरी हमने की है सर, पर पैसे हमारे पास नहीं है सर, क्या मतलब, पैसे कहा है, आपके एक पुलिस वाले ने पैसे चीन लिये थे, क्या कहा, पुलिस वाला, हाँ सर, क्या उसे पहचान पाओगे, पहचान लेंगे सर, पहचान लेंगे, अशोक, सर, उस सेट के घर जिस वक्त चोरी होई, तिदे रातरे ड्यूटी वर कोण था? कुमार तावडे और आधित्य थे सर, कुमार चुट्टे पे था, इसलिए तावडे और आधित्य वही पे थे सर, ओके, तावडे और आधित्य पर दोनों शराब पेके टलनी थे, शायद जान भूच कर पी होगी, ताकि आसान इसे चोरी हो जाए, काहितर ही गड़बर है, इनके अलावा कौन था, कोई और पुलिस वाला, मामा जी, मुझे तीन दिन के छुटी चाहिए थे, एक दोस्त की शादी है, अधित्य जब भी थाने आता है, सबको विश करता है, लेकिन आज नजरे चुरा कर जा रहा है, मन में कोई चोर है, या कोई फॉलो कर रहा है, ना चाहते होए भी, उस पर डाउट तो करना पड़ेगा, अशोक, सर, एक काम कर, सर, आज से तुम्हारी ड्यूटी आधित्य पर चुपके नजर रखो, कॉलिब, इधर मैं देख लोंगा, तुम उसे फॉलो करो, कुछ दिन पहले, किसी आदमी ने तुम से बात की, या तुम्हें कोई बैग दिया था गया, कब दिया, कहां दिया, और क्यों दिया, मैं भिखारी हूँ साहब, तकरिबन कुछ दस दिन पहले, आदर्श्ट अगर के फुटपाथ पे मैं सो रहा था, एक साहब आए, और एक बैग मुझे रखने के लिए दिया, क्या बैग देने वाला, ये साहब थे? हाँ, यही थे साहब, यही थे, अच्छ, सच बताना, बैग लेने वाला, यही आदमी था? हाँ, सर, यही था, पक्का, यही था ना? हाँ, यही था, हाँ, यही था, हाँ, आत्ता समझ लो, थाम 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 इसने पैसे चोरी किये, पर इने छोड़ दिया गया, पैसे खुद नहीं रखे, ना केस को डाइवर्ट किया और फिर लूट के पैसे को भिखारी को दिया अब पैसे उसके पास नहीं तो आखिर गय कहां काहितरी गड़बड है हलो सर रंजीत ने बांडे को मार दिया ओ जी सर ओके मडर केस अल्मोस्स ओल हो गया हिसाब बराबर खुन के बदले में खुन अब चोरी करने वाला आदित्ते ही है रौबरी केस के सबूत देने वाला खुद आदित्ते ही है कुठे आही तू मुन्ना को मारने वाला मिल गिया है वह हमारे सामने ही है कहा है वो ऐए छोड़ेंगे नहीं तुझे अज्यकर बागेगा अज्यकर भीजाप आएगा आदित्या कहा क्या कि यह यह बड़ ऐग जाए है यह एग है कहा है आपने अब तक कि यह भी तरुड पीछा कर रहें पर पता है नहीं कहा गायब हो गया है कि यह अगशाई पॉप्यार करने मैं यह बड़ा में खलो जाओ शुछ तरबार है हालो सर रंजीत की आदमियों ने आधित्य को मारने की कोशिश किये सर काई हां सर किसी तरह वो वहां से चान बचा के भाग निकला सर ओके मंजे वो मर्डर पांडे नहीं किया क्या आधित्य का खून से कोई तालुक है यहां कौन किसको टार्गेट कर रहा है सोचो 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 रंगा जी छीवाजी और अजेट्क रिंग से पहले कि और बात उसासर अदित्यका ममा इस ठाने में post असय का बोलवा त्यों opini तुम्ह के अधित्य से मामा हद जी सर ओके वैं मिवताईए अधित्यके पर्सनल और प्रोफेस्टेनल यह में किसी से की जरूरत नहीं बस थोड़ा information चाहिए था आप जो पूछ रहे हैं वो अदित्य के सभाव से मिल नहीं खाता सर्थ किसी से लड़ाई या दुश्मनी उसके सभाव में नहीं है सर्थ बहुत इमोशनल है वो अभी तीम महिने पहले उसके पिता की मौत एक्सिडेंट पर हो गई पिता जी की जगे पर उसे ये नौकरी मिली एक्सिडेंट और वो कैसे हुआ था ड्यूटी से घर जाते समय एक अंजान गाड़ी से टकरा कर उनकी मौत हो गई सर्थ ठीक है पिछले 15-20 दिनों में अधित्य के स्वभाव में कुछ खास बदलाव होए या फिर कोई और चीज मतलब उसकी बात है या बिहेविर में कुछ अजीब हरकत है अब सर जिस दिन मुन्ना का खून हुआ था अधित्य ने एक बैक हो दिया था वो बैक पेट्रॉलिंग कार में था एक रात पहले ही मैंने खुद अपने हाथों से ही उसे बैक दिया था फिर जब अगले दिन मैंने उसे उस बैक में से एक फाइल ठाने में पहुँचाने को कि विखारी का कहना है आदित्य ने पैसो का बैग उसे दिया और आदित्य उसे वापस लेने नहीं अब आदित्य के मामा का कहना है कि उन्होंने एक बैग दिया लेकिन आदित्य को ये भी याद नहीं थोड़ा उल्टा थोड़ा पुल्टा वो चोरी का बैग हाथ में लग च चाहिए और हाँ आदित्य को इंट्रोगेशन करना है सर वो सियम के कैम्प आफिस में स्पेशल मीटिंग है सर ये मीटिंग उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैंने मुन्ना को मारा यह सोचकर शिकारी कुट्टे मेरे पीछे पड़ गए लेकिन मैं मुन्ना को क्यों मारूंगा और मैंने उससे कब मारा यह भी मेरी समझ में नहीं आ रहा है आदेते आदेते मेरी नाइट ड्यूटी है वाइप को अभी अभी लेबर पेन हुआ है अर्जंटली होस्पिटल जाना है यह कुछ फाइल से जिनने स्टेशन पहुचाना है अच्छा हुआ तुम मिल गए क्या तुम इने स्टेशन पहुचा सकते हो ठीक है क्या हुआ टेंचन में दीख रह मिल गण्आन पहुचाने स्टेशन पंटली है अ क्या हो रहा है, रोज कोई मेरे कमरे में आ रहा है, मेरी समझ में नहीं आ रहा है, मेरा दिमाग खराब होगे ये क्या, इतने दुनों से ये सब, मुझे बिलकुल याद नहीं है कि मैंने ये सब कब किया, यस, तुमने ही किया, लगता है तुम्हें पता नहीं कि तुम्हें स्लीफ वॉक डिसॉडर है, शौकिंग है न, तुम्हारे साथ लाइफ में जो कुछ हुआ है सुनके, मैं भी बहुत शौक्ड में हूँ, नीन में चलने की विमारी ज्यादा तर लोगों के अंदर हो दी है, फिल्मों के कॉमेडी सीन में भी हमें ये देखने को मिलता है, इसके कई स्टेज हैं, धीमी व स्लीप में हम कुछ भी कर सकते हैं, डांस कर सकते हैं, कूकिंग, गाड़ी चलाना, बातरून जाना, हम बच्चों की तरह फेवलिट हीरो की कॉपी करते हैं, और तो और किसी लड़की के साथ जबरदस्ती भी कर सकते हैं, जो बात हम जाकते हुए नहीं कह सकते हैं, इस अव मस्था में पेड़ को या फूलों को इंसान समझ के दिल की बात कह देते हैं। ये स्लीफ वॉक स्टेज में दिमाग का उपरी हिस्सा, हमारी स्पीच, हमारी आँख दोनों यहीं से फंक्शन करते हैं। ब्रेन का एक हिस्सा हर वक्त आउडर लेता है। जागने पे जिरो या दास। एक्चिली कुछ देशों में लोग नीन में क्या-क्या कर जाते हैं तुम्हें यकीन नहीं होगा। इसका नाम है मैगलिन, यूएस। इस आदमी को भी स्लीप वॉक डिसॉडर है। इसकी वाइफ के किसी और से नाजायज संबंध थे। नीन में आठ किलोमीटर तक कार चलाई, वाइफ का मर्डर करके पुलिस को उतला दी और पार्ट में सो गया। पुलिस आई तहकेकात की मर्डर कन्फरम किया। पीसियो गए जहां से कॉल किया गया था। जाके पार्क से मैगलिन को जगाया, जो एक घंटे के बाद उठा। मैगलिन हैरान था कि वो उस पार्क में कैसे पहुचा। कोछ याद नहीं था, वहां आसपास लगे हुए सीसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गया। सारी दुनिया हैरान थी। स्लीप वॉग भी कितना खतरना थे। मैं इन रिपोर्स को पढ़के समझा। तुम्हारे और बाकियों में सिर्फ एक फर्क है। दिल में कुछ दवी हुई भावनाई हैं जिनने तुम पूरा करना चाहते हो। और इसी लिए वो काम तुम नींद में कर जाते हो। तो तुम्हारे इस केस में अर्जुन तुम्हारा इमोशन जुड़ा है। नींद के समय अर्जुन बनके खुद से बदला लेते हो। अगर अर्जुन जिन्दा होता, तुमसे कैसे बदला लेता। अंजाने में सोचते रहते हो। अपने दिल की दबी भावनाओं को कभी डायरी में, कभी लेटर में, और कभी दिवार पर लिखते हो। तुम इस CCTV फूटेज को देखो तुम पूरी तरह हैरान हो ना नीन में चीजे तोड़ना पेपर्स भाड़ना और तो और लगातार चिलाते जा रहें जीरो मैमोरी के चलते तुमने क्या किया कुछ याद नहीं रहता इसलिए अपने मामा से बैग लेना याद नहीं और भिखारी को जो बैग दिया वो भी याद नहीं अपने नीम के अंदर तुम एक डखेती का हिस्सा बने और मडर का भी हिस्सा बने गर्ल्फ्रेंड के घर जाके उसे तुमने किस किया जब मामा से भैग लिया भैग लेते समय तुम उसी वक्त अरजुन जैसा विहेब करते हो और तो और उसकी तरफ से अपने लिए लेटर्स, डाइरीज और दिवार पर लिखते थे गुस्से में गर पर रखी सारी चीजें तुम ही तोड़ते थे ये बीमारी दीरे दीरे बढ़ती हुई उम्र के साथ कम हो जाएगी तुमारे नीन से जागने के बाद जहां भी जाओगे जो भी करोगे बिना कुछ बदले तुम उसी जगा आकर सो जाओगे बस इसी लिए इतना करने के बाद भी तुमें कुछ याद नहीं रहेगा यकीनल अर्जुन की मौत के बाद तुम्हारी इस बिमारी की बातें तुम्हारी माने छिपाई होगी अगर बिमारी के बारे में बता देती तो वो हमेशा डर्मी जीता समझदार होने के बाद जब उसे पता चलेगा तो वो हिम्मत से उसका सामना कर पाएगा अर्जुन के जाने की बाद, आधित्य से अर्जुन की मौद का राज और उसकी बीमारी की बाद बताने की हिम्मत नहीं कर पाई ऐसी बीमारी का कोई इलाज नहीं है अपने इमोशन्स को खुद कंट्रोल करना होगा और हाँ, फिल्कुल सावधान रहना होगा आज तक मैं अपनी बीमारी से अंजान था बचपन में अर्जुन नहीं, मैंने चुरी की थी आज भी मैंने ही चुरी किया, मर्डर किया, हनसिका के घर में खुसत सारे गलत काम मैंने ही किया इसका मतलब जिस दुश्मन को मैं ढून रहा था, वो मैं खुद था अब साही बाते साफ हो गई, अपनी कर्मों का, मैं खुद, मैं खुद जिम्मेदार हूँ, अब क्या इनसान बिना मकसद के कुछ नहीं करता, हो ही नहीं सकता जरूरत, इच्छाएं, पावर की ललक, या फिर बदला लेने की हवास मेरे भाई को तो उसे ने मारा, पर किस लिए है, मेरे आदमी को देखकर भाग गया, क्या डर की वज़े से शेहर में एक बार डर के पीछे आटता है, घात लगाने से पहले वो इंसान नहीं, कभी निशाना ना चूकने वाला एक मिसाइल है कौन है वो? वो इंसान नहीं वो इंसान नहीं अग मार फच्री आगते हैं और मिया ऑल सुजब नग्रण कर पूमिया कि अख कि झाल झाल सर्थ, आपने फाइल मोगाई थी, अधिती के पापा के एक्सिदेंट केस की भाया, उसका पता चल गया करन है वो? जो एक्सिदेंट बुन्दा ने किया था, वो केस फिर से खुल गया भाया ये था तो एक्सिदेंट, लेकिन जानबूच कर किया गया था वाट? मुन्ना, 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 क्या हुआ? मुन्ना, पुलेस, भाया ने जो कोकेन मंगवाई ये न, वो काहर के डिक्के में, ए इधर दे मैं देख लूँगा ये न, तो टेंशन मतले ए गाड़ी रोको, रोको जरा डिक्की खोलेंगे सर? मुन्ना, वो टककर मुन्ना ने मारे थी सर, लेकिन किसी अंजान गाड़ी का नाम लिखके केस बंद कर दिया गया अधित बेटा है उसका जिसे मैंने एक मामूली बुलेट समझा था वो तो एक खतरनाक एटम बॉम निकला क्यों उसे मैंने अंदेखा किया लाइफ में जिस पर मुझे रत्ती भर भी शक नहीं था वो मेरा सबसे बड़ा दुश्मन निकला अब शक की कोई गुझाईश नहीं रही वो मेरा वो तो एक राइब किया झाले बाले बाले फस्टेश कर ऱेंग। झाल झाल छोड़ी और मडर किस ने किया? किस ने किया? कि रोको गारी रोको आधिथ्य, अतनी रात को तुम यहां क्या कर रहे हैं? आज इस जगये पर मेरी ड्यूटी लगी है तुमने कहा था बैक हो गया है ये पीछे की सीट पर था ऐसे चुपकी हो बेटा रोड नमबर दस पे एक एक्सिजेंट हुआ है जल्दी वाँ पहुचो जा रहा हूँ सर, ओवर सुनो, सुबह ठाने में मिलते हैं जल्दी से रोड नमबर दस पे चलो यानि इस सारे खेल का सूतरधार रही है ये सारे चुर्ब मैंने किये पागलों के तरह किसी और को पुन रहा था मैंने बस खुद को एक मोहरा समझा जब कि मोहरा चलाने वाला खिलाडी मैं खुद था मैं इंस्पेक्टर का सस्पेक्ट हूँ और मेरा शिकार वो रन जीद है तेरा कातिल मिल गया मुना मैं तुस्से एक वादा करता हूँ अगर उसे खतम नहीं किया तो हजारों लानते हैं मुझ पर तेरा कर्च चुकाना है मुझे खुद मर जाओंगा पर वो जिन्दा नहीं रहगा कुछी देर की बात है करन भाई जब कोई इनसान जीतता है तो उसकी खूबियां दिखाई देती है पर जब वो हारता है ना तो उसकी कमजोरियां सामने आ जाती है हार इनसान की कोई कमजोरी होती है अगर वो पता चल जाए ना तो जहनुम से भी बत्तर उसकी जिन्दकी बना सकते है तुमने उसे देखा है न, उसकी कमजोरियों पर तो गौर किया होगा, मुझे उसकी वीकनिस बताओ क्या आप आदित्य की माँ है, अहां कहिए मैं उसके ठाने का ऐसा है, अंदर आ सकता हूँ अहां आए ना प्लीज ऐसी ही आ गया, पिछले दो दिनों से आदित्य ड्यूटी पर नहीं आया, सोचा घर पर होगा वो दो दिन से घर नहीं आया है, कुछ हुआ है क्या बिल्कुल नहीं, कैजूल विजिट किया था अहां, एतराज ना हो तो, क्या मैं आदित्य का रोम देख सकता हूँ ठीक है सर जड़वा है क्या, अहां सर एक तो आदित्य है, और दूसरा अर्चुन, एक एकसिडन्ट में, बच्पन में ही उसकी मौत हो गई ओ, सॉरी, पहले से बहुत उल्जाओ हूँ, एक नया कन्फ्यूजन अहां, अधित्य से कहना मुझसे मिले क्या दूँगी सर चलता हूँ मा तो हमेशा बेटे का ही साथ देगी, ये कुछ नहीं बताने वाली है तो आप क्या करें सर बर एक काम करा, दो लोग ठाने जाओ, डेस चेंज करके यहां पे निगरानी रखो अधित्य के घर पहुचते ही मुझे इन्फॉर्म करते हैं इसका मतलब ऐसा एको भी शक हो गया है अब आगे क्या तुम्हारा नम क्या है? कुमार तुम्हारी उम्र? चालिस का होने वाला हो सर तुमने अपनी पत्ती का खून किया है? सवाल ही नहीं सर पकड़ा गया उल्लू का पठा जूट बोल रहा है यह पॉलगराफ बता रहा है कि इसी ने अपनी वाइब को ठीकाने लगाया ओके सर ऐसे लोगों का बस एक ही लाज़ है जंगल में ले जाके इनकाउंटर कर दो कैसा है भाई? अबे कबसे रुका हूँ यार? बहुत बड़ी प्रॉब्लम मैं फस गया हूँ प्रॉब्लम टूबे ट्राफिक है एक तरफ खड़ी होती है दूसरी तरफ सॉल्ब होती है सिंबल पर यहां प्रॉब्लम मैं खो दो बात क्या है? बैठ बताता हूँ ये बता? ये नीन्द वाली बीमारी कब से है? है तो बचपन से, लेकिन पता आप चला है समल के रहना, मेरे दादा को भी यही प्रॉब्लम थी एक दिन नीन में बाहर गाए, फिर कभी लोटके आए ही नहीं डरे हुए को ज्यादा मत डरा, चुपचाब बैठा रहे किसी पार्टी में लेके जा रहा है क्या? तेरे जैसे स्ट्रॉंग आदमी का सॉफ्ट्वेर कंपनी में क्या काम? मेरे दिल का सॉफ्ट कॉर्णर यहीं पर है क्या मतलब? चलो कहीं और चलते हैं हांसिका, जरा एक मिनिट मेरी बात सुनो आप क्या कहना है? प्लीज हांसिका, मैंने जान बुझ कर तुम्हें किस नहीं किया ओ, कल तो कहा कि कोई किस नहीं किया और नहीं तुम्हेरे घर आया और अब कह रहे हो जान मुझ कर किस नहीं किया इंसान बिना ओक्सिजन के नहीं जी सकता लेकिन तुम ओक्सिजन और जूट दोलों के बिना नहीं जी सकते अरे यार हंसिकाब, मुझे एक sleep disorder है, ये बात अभी अभी पता चली है ओ, काफी creative चूट बोलने लगे हो, तुम्हारी जूटी कहानिया और जूटी बखवास सुनने का नहीं mood है और नहीं time तुबारा कोशिच भी मत करना, भाई अरे हंसिकाब, हंसिकाब डूट, लड़की के साथ लोचा किया मतलब, इलाज थोड़ा हटके करना होगा ए, रोड की तरफ क्या देख रहा है हरे यार, हंसिकाब इसी रास्ते से जाती है, बात भी नहीं सुन रही है मेरी ए, इधर आ, दवा ले गटा गट, गटा गट, एक सांस में हाँ शबाश, सुन, मैं अच्छा इंसान नहीं हूँ, क्यों, मेरे अंदर एक राक्षिस छुपा हुआ, मैं पागल हूँ, मैं दीवाना हूँ, मैं आवारा हूँ, मैं क्रोधी हूँ, मैं गलोफर हूँ, एक दम सही का, कितना अच्छा समझते हैं खुद को, चल बैट जा, अरे लड़कियों को तो न्यूटन भी समझ नहीं पाया, लॉफ लब नहीं बना पाया, हमारी क्या उकात? अदित्या, ए, तुम यहां कैसे? I'm sorry, अदित्या क्या हुआ? तुम मुझे अपनी जेन्वन प्रॉब्लम बताने आये थे और मैंने गुस्से की वज़े से तुम्हारी बात नहीं सुनी, तुम्हे बला बुरा क्या दिया, मुझे कल रात ही बता चला क्या हुआ था कल रात को? रात को… मैं सच कह रहा हूँ हंसिका, जान बूच के किस नहीं किया था, नीन में चलने की बीमारी है, मैंने मुन्ना को मारा, मैं सच कह रहा हूँ, यकिन क्यों नहीं करती हो? तन्ज़ कह रहा हुआ है तन्ज़ कहा हुआ है आंकल? इतनी रात को तुम यहां क्या कर रही हूँ? आंकल, यह आत्मी… हे भगोल, यह मेरा पिक्षिंट है, इसे तो स्लीप और दिसॉडर है। दिल में अपने दबे हुए एमोशन्स को जो चाकते हुए नहीं कह पाते, रात को एक्सप्रेस करते हैं। अंचाने में फास गया, एक चोरी केस में और मडर केस में। इमोशन में आके अपनी गर्ल फेंड को किस भी किया। सबसे बड़ी ट्रेजडी यह थी, अपनी बीमारी का पता ही नहीं था। इस समय भी, यह बहुत गहरी निन में, यहां रुकना सेफ नहीं है। बेटी, तुमारी स्कूटी का रखी। यहीं सामने है। फीचे बेटी, समभल के जाना। मुझे लगा, तुम मुझे बनाने के लिए जूट पर जूट बोल रहे हो। पर मैं ही तुमारी बात समझ नहीं भाई। और तुम्हें बहला बुरा क्या दिया। और जब अंकर से सच्चाई का पता चला, तो अपनी गलती समझाई। आपनी गलती समझाई। खुमि- हेई को मैंओा आबसे का? आबसे का? आबसे का? आबसे का? आबसे का? हन्सेका हन्सेका हलो तेरी आवाज सुनने के लिए मैंने पूरे 20 दिन इंतजार किया पर आज तेरी सूरत देखने के लिए ज्यादा इंतजार नहीं करूंगा 20 मिनट का टाइम दे रहा हूं मैं कौन हूं तुझे समझ में आ गया होगा क्या सोचा था? मेरे भाई को मार कर तुझ जिन्दा रह पायगा उस दिन तो बच गया था पर तेरी कमजर ही मेरे हाथ आ गई तेरी गर्ल्फरेंड इस वक्त मेरे पास है और अभी तक जिन्दा है तुझे मेरे पास आना होगा श्ष्ष बैट honeymoon मेलेडीज लोगों की बहुत इज़त करता हूँ और इसलिए अभी तक को आ रहा हूँ मतलब समझ रही हो ना बीस मिनट और फिर तुम यहां से जा सकती हो जहनुमे टाइम आप यहां 24 आवर्स इंवर्टर बैक अप है शॉर्ट सर्किट का चांस ही नहीं है पावर जाने का मतलब है वह आ चुका है उसे ढूड़ जाओ चलो ढूड़ो उसे युरो को शुका है वुशक घ्हां अभा़ग जालोका है वुशक है इसंगर। वहां वुशक बचले कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अजय को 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 झाल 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 मेरे साथ रहोगी तो मुसीबत में पड़ोगी तुम से ज्यादा जरूरी कुछ नहीं मेरे सारे प्रोब्लम्स मुझे को सुल जाने होंगे तुम जा पहले ही तुम्हारी बात ना मान कर गलती कर चुकी हूँ अब सच्चाई चैनने के बाद तुम्हें छोड़ कर कैसे चा सकती हूँ इस मुश्किल वक्का हम मिलकर सामना करेंगे तो मिस्टर विहान केस का स्टेटस क्या है दोनों केस के पीछे एक ही आदमी है सर और वो आदमी कौन है मेरे थाने में पोस्टेड हैं कॉंस्टेबल आदित्या पॉलिस इन घिनोने क्राइम्स में इनवाल है ये जानके ना सिर्फ मीडिया बलकि पबलिक भी हमारे कपने फार देंगे कुछ बाते थोड़ी complicated सर चोरी के पैसों के लिए नहीं किया गया ये कतल बदले के लिए किया strong evidence नहीं मिले सर इस राज का खुलासा आदित्या ही कर सकता है क्योंकि वो पॉलिस वाला है मीडिया और पॉलिस से हमें उसकी पहचान छुपानी होगी तो जाओ बिना समय गवायों उसे arrest करो आदित्य को कैसे पकड़ना है और कैसे ढूड़ना है मैं जानता हूँ नमस्ते माजी मैं आदित्य का दोस्त हूँ अ अंदर है ये बैजी टेक्नॉलिजी कितनी बदल गई है अगर किसी की फोटो मिल जाए तो उसका नाम, पता, जनम कुंडली साब मिल जाता है मैं आपको एक अच्छी खबर सुनाने आयो अब उससे पहले जरा मुँ मीठा कीजी ना अच्छी खबर ये है कि मैं अदित्य को मारने वाला हूँ हाँ ये अच्छी खबर आपके लिए नहीं है मेरे लिए है वैसे कमाल है ना आपके पती एक्सिडेंट में मारे गये थे ये बात सिर्फ मुझे और अदित्य को पता है वो एक्सिडेंट मेरे भाई ने किया हलो सर रंजीत अदित्य के घर आया था अंदर जाओ और ठीक से चेक करो ओके सर सर अदित्य की मा तो बेवश हो चुकी है उन्हें होस्पिटल पहुचाओ चल्दी मैं आ रहा हूं डॉक्टर अब कैसे है वो उन्हें सही टाइम पर एड्मिंट किया इसलिए अब वो खत्रे से बाहर है थैंक यू डॉक्टर, थैंक यू किसी भी वक्त यहां आदित्य आ सकता है ओके सर, हॉस्पिटल का मेन एंट्रेंस, आईसी यू रिसेप्शन हर जगा नज़ा दखना है ये सर, किसी भी सूरत में आदित्य के बचना नहीं चाहिए, समझ लगा आदित्या, रंजीत तेरे घर गया था, और धोखे से तेरी माँ को जहर खिलाया ये क्या कह रहे है मामा? हाँ बेटा, उसे हॉस्पिटल लेकर आए है अब कैसी है वो? अभी ठीक है वो, लेकिन बाहर रंजीत के आदमी खड़े है हॉस्पिटल के अंदर कॉंस्टेबल्स और एसाई, तेरे आने का वेट कर रहे हैं बेटा मामा, आप सिर्फ माह का खयाल रखिए वहाँ आने से पहले मुझे एक हिसाब चुक्ता करना है ठीक है बेटा आज़ा बच्चू, तुझी स्वाट बपतो है अब तक तुमने जो कुछ भी किया है, वो सब तुमसे अंजाने में हुआ है ये बात पुलीस को जाकर बता क्यों नहीं देते बताऊंगा, पर अभी एक काम बाकिये है पहले उससे पुरा करूंगा आज उपरवाला भी मुझे रोपना चाहे, ये जंग होकर रहेगी आज की रात फैसले की रात है, या तो जीतूंगा, या मर जाऊंगा कल का सूरज नहीं देखेगा वो हॉस्पिटल के चारों तरफ मौत का जाल बिछा दो ए, वो किसी भी वक्त आता होगा, इसी हॉस्पिटल मुझे पॉस्पाटम होगा आज की रात, आदित्य सलाखों के पीछे होगा अज की रात, आदित्य समय देखेगा तुझे रंगे हाथ पकड़ा है इतनी आसानी से अरेस्ट करूँगा कभी नहीं सचा था एक लूट में इंवाल्मेंट और एक मर्डर में तुझा खिर संपला Excuse me Please Sir, मैं डॉक्टर शर्मा हूँ ये मेरे पिशेंट है इसे sleepwalk disorder की बिमारी है क्या? sleepwalking? जी, हाँ ये देखिए, ये इसकी बिमारी के reports है सारी details है, video footage भी है जो बिना इनके permission के ली गई है Please check जब ये सोते हैं तो बहुत ही गहरी नीद में चले जाते हैं That's it सर, ये है मेन सबूत Anti-sipetry bill मेरे क्लाइन को एक खास बिमारी है इसलिए कल रात को गहरी नीद में यहां के वो सो गया इस murder से इनका कोई तालुक नहीं है जब तक ये दोशे साबित नहीं हो जाते ये मुल्जिम नहीं हो सकते बिना पुक्ता सबूत के इनके खिलाफ एक्शन नहीं लिए सकते आप खेल खतम नहीं हुआ नीद में किया क्या सबूत बे मतलब जागते हुए जुर्म किया या फिर नीद में जुर्म किया सच क्या है जूट क्या है 10 minutes 10 minute में पता लगालूंगा प्रभाकर, सर, आधित्य की फिंगरप्रिंट्स, रंजीत की बॉड़ी से मिले फिंगरप्रिंट्स, चाकू, फॉरेंसिक लैब भेजो, घर के CCTV फूटेजेस निकालो, चेक करो, अगर पावर कट हुआ है तो इसी की कारस्तानी होगी, इमिजियेटली रिपोर्ट्स मेरे हाथ में होने चाहिए, रामो, लाइट डिटेक्टर पर इसका इंट्रोगेशन करवा, बस मुझे दस मिनिट का टाइम दे दो, इन सवालों का जवाब चाहिए, ओके तुम्हारा नाम? आदित्या, फैमिली में कोन है? मेरी मा, पापा नहीं है, मेरा जुड़वा भाई अर्जुन, उसकी मौत हो चुकिया, अर्जुन कैसे मौत हुई उसकी? बचपन में उसका आक्सिनेट हो गया था, तुम्हें नीद में चलने की बीमारी है? हाँ, एक स्लीप डिसॉर्डर है वो चोरी तुमने की थी? नहीं कोई चोरी नहीं की, नीन में एक बैग मिल गया था, मैं उसे वही रोड पर छोड़ा है मुन्ना कमाडर वो तुम नहीं किया? मैंने मुन्ना कमाडर नहीं किया क्या कर रहे थे वाँ? नाइट ड्यूटी पेट्रोलिंग कर रहा था रंजीब का गदल तुम नहीं किया? उसका कदल मैंने नहीं किया उसके घर में मैं नीन में चल कर पहुँचा था कोई गडबड? नहीं सर, इसने जो कुछ भी कहा, सब सच है अँ, डैमिन सर, लैब रिपोर्ट्स आगी हैं सर रंजीब की बॉड़ी पर मिले उंगलियों की निशान आदिता की फिंगर प्रिंट से मेल नहीं खाते हैं काई? जी आँ सर ये CCTV फुटेज चेक किजी पूरी रिकॉर्डिंग में एक सेकंड कभी पावर ब्रेक नहीं है पूरा फुटेज देखिए सर आदित्या नींद में चलते हुए इसके घर आकर सो गया और ठीक दो मिनिट बाद किसी ने रंजीत को हॉल में फेंग दिया और वो फोर्स इतना था कि उसकी बॉड़ी बहुत ही दूर आकर गिरी बालकनी में सिसी टीवी कैमेरा ना होने की वज़े से कातिल की शकल रिकॉड नहीं हो पाई सो आदित्या थांक गोड थांक यू डॉक्टर डोंट बरी यह सब क्या था बेटा घबराईये मत मामा सारे सवालों के जवाब मिल जाएके यह फिंगर प्रेंट्स और यह सिसी टीवी फुटेज सब यूजलेस हैं सर इस मर्डर में आदित्या का हाथ बिलकुल नहीं है यह बात तो पूरी तरहा से क्लियर हो गई है सर और बागी दोनों केसिस में भी उसके खिलाफ एक भी सबूत या गबा नहीं है सर अदित्या बोलो हाँ अदित्या बोलो नीम की बीमारी की वज़े से मैं मुसीबत में फस चुका आपके थोड़ी मदद चाहिए थी शूर डेफिनिट्ली कल सुबह ठीक साथ बचे आप प्लीज रंजीत के गेस्ठाउस पहुचिए और पुलीस को बताइए कि मुझे नीम में चलने की बीमारी है मेरे रिपोर्ट्स भी ले आईएगा हाँ ले आऊँगा हलो अदित्या कल सुबह ठीक साथ बचे तुम्हें रंजीत के गेस्ठाउस आना होगा एक वकील के साथ उसे सब समझा देना कल इस केस को खत्म करना है अगर मैंने नीन में कोई काम किया है तो वो जुर्म नहीं होगा यही है अमारा लूप होल ओकी अदित्या बोलो बेटा गौर से मेरी बात सुनी कल सुबह ठीक साथ बज़ित मैं रंजीत के गेस्ट हाउस में मिलूंगा यह बात एसाई विहां को बता दीजेगा लेकिन क्यों मामा भरोसा रखिया और जो कह रहा हूं वो कीजे कल सब पता चल जाएगा ओके कर दो देखो कैसी अवाज है ओके भाई बहुच मैं नहीं बहुच मैं नहीं वा चुका है जुनो से बहुच मैं नहीं बहुच मैं नहीं पादम कर दो थे झाल झाल ख्याब घर जतीं कुछ रिमाब भाब और रहर!!!! अ़ैंगी जर किता है ।ध। बूद। जर किता है किता है क unravel की कि बड़ पता है नटुझ प мощ उब हो ट्रिज लरस्ट ड़ियर अिर गच verb asan कि बड़ मुख के नव är के आप आप यह उ हम यह मेरे पापा की मौत का बदला तेरे भाई को मार कर पूरा किया मेरी कमजोरी समझ कर तुने मेरी गर्फरेंग को किड्नाप किया मेरी माँ को जहर दिया लेकिन अपनी कमजोरी को मैंने अथिहार बनाया है और वही तुझे मारेगी गोड़ाजार पेसित अवाजार इफश्ट के आते हैं भाज़ार इसरों के एक से अवार इसार्ञ के जिला इस प्रिशकता है सब्सक्ता हुआरे हैं अबसा मिटवरा इस प्रिशकता है कर दो कर दो सर खबर मिली आदित रंजीत के गेस्ट हाउस में गया है खरत कॉंस्टिबल्स सला लव कर जिस बीमारी की बचह से मैंने जुर्म किया उसी बीमारी का फाइदा उठा कर मैंने बदला पूरा किया शतरंच के खेल का उसूल है सामने वाले की चाल पहले भाब लो जानता था है साइव विहान की सोच कहा तक जा सकती है और इसी लिए लाई डिटेक्टर से जूट बोलने वाले को पकरा जा सकता है लाई डिटेक्टर को धोका दे सकते हैं देख भाई प्लाइट डिटेक्टर ऐसी चीज है जो आपके दिमाग की, दिल के धरकन की, शरीर के फुर्जे-फुर्जे की हरकत को पकड़ लेता है जूट बोलने से पहले आदमी की फूरी की फूरी बॉडी नर्वस हो जाती है लेकिन उसे धोखा देने के दो तरीके हैं प्लाइट डिटेक्टिंग के समय हैं, पहले परसनल सवाल पूछते हैं, उसके बाद असली मुद्दे पे आते हैं जब तो कि मांदारी से सही जवाब देते रहोगे इसलिए में सवाल पूछते समय नर्वस मत होना, नहीं तो मामला बीगड़ जाएगा जब वो मुश्किल सवाल पूछे हैं, तो कुछ और ही सोचने लग जाना अपनी लाइप के कोई मज़दार लमहा याद करना उसके बाद जवाब देना अपनी सबसे बड़ी कमजोरी से इस इमतहान को पास कर लिया सब को चकमा दे गया, बीमारी का हथियार बना कर राम और रावर्ण हमारे अंदर दोनों होते, कब कौन हावी हो जाए कोई नहीं जाना अपनी कमजोरीयों को हावी मत हो ले देना, असली गेम अब शुरू होगा अब शुरू होगा कोई से अब अब शुरू हो व Kirsty अब भीं है कर दो कर दो झाल झाल